नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है class24 पर। आप सभी लोग जानते भी हैं कि हम लोग मैथ्स का प्रैक्टिस बैच करते हैं और ये मैथ का मॉक, ये जो प्रैक्टिस बैच है ये सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ठीक है, जितने भी एग्जाम्स के प्री और मेंस होते हैं वो सभी एग्जाम्स के जितने भी टॉपिक्स होते हैं और साथ में टाइप वाइज वो हम इस क्लास में डिस्कस करते हैं। ठीक है, बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम क्लास को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप लोग इस क्लास में फर्स्ट टाइम हैं, ठीक है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप मेरे फर्स्ट वाले मॉक टेस्ट से क्लास देखना स्टार्ट कर दें। और अगर आप लोग नोट्स अच्छे से बना लेते हैं तो एक सिंगल क्वेश्चन ऐसा नहीं बचेगा जो आप लोग नहीं कर पाए। ठीक है, चलिए, क्या ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है क्या? एक बार मुझे आप लोग कंफर्म कर दो। ऑडियो एंड वीडियो एकदम क्लियर है क्या? ठीक है, उसके बाद हम लोग क्लास को शुरू करेंगे। देखिएगा आज हमारी क्लास नंबर कितनी है? 45 है। क्लास नंबर कौन सी है? 45 है। अगर 45 है तो मॉक टेस्ट नंबर भी कौन सा होना चाहिए? 45। ठीक है, तो मॉक टेस्ट नंबर भी कितना है? 45। यानी कि जब से हमारी क्लासेज हुई है उसमें एक भी दिन का गैप नहीं है। यानी कि हम लोग, आप लोग ऐसा नहीं कह सकते कि आपकी एक दिन भी क्लास ऑफ रही होगी। ठीक है, चलिए, हाँ चलिए, अच्छी बात है। मैथ्स का ये आपका प्रैक्टिस बैच है, ध्यान रखना। और इसमें हम लोग टाइप वाइज और टॉपिक वाइज सभी क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस करते हैं। अब देखो, ये सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है और मैं अब आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। ये आप लोग अगर रेगुलर क्लासेज देखते हैं तो आप लोग समझते होंगे, प्री और मेंस दोनों एग्जाम्स के लिए ये क्लास आपके हेल्पफुल है। बिना कोई टाइम वेस्ट किए क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है और मैं चाहता हूं कि सभी बच्चे इस क्वेश्चन को एकदम सोल्व करें, आंसर करें। क्या आप चाहते हैं क्या कि आपको सॉल्यूशन के लिए थोड़ा टाइम दिया जाए, ठीक है, या फिर क्वेश्चन देखते ही तुरंत मैं सोल्व करवा दूं? आप लोग बताओ क्या चाहते हो आप लोग। ठीक है, आपको टाइम मिलना चाहिए सॉल्यूशन के लिए, आप मेरे को कमेंट कर दो। और अगर आपको टाइम नहीं मिलना चाहिए, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन देखा मैं ही सॉल्यूशन करवा दूं, ठीक है, तो आप वो भी कर सकते हैं। अब जैसे आप कहेंगे वैसे मैं आपके लिए करने के लिए तैयार हूँ। ठीक है, अगर आपको टाइम चाहिए तो मैं आपको टाइम भी दे दूंगा।
देखो सभी बच्चे हैं ना, आंसर किया करो, ठीक है। अगर आप क्लास में रहते हैं तो क्लास में दिखने चाहिए, समझ रहे हो ना। अगर क्लास में आप लोग रहते हैं तो क्लास में आप लोग दिखना भी जरूरी है। ओके, मैं ही करवाता हूँ, देखिएगा ध्यान से समझिएगा। सेवन ईयर्स एगो, सात वर्ष पहले, ठीक है, the average age of husband, wife and child was forty two years. सात वर्ष पहले पति, पत्नी और बच्चे की औसत आयु कितनी है? बयालीस वर्ष है। एंड नाइन ईयर्स एगो यानी कि नौ वर्ष पहले the average age of wife and child was thirty six year, ठीक है। और नौ वर्ष पहले पत्नी और बच्चे की जो औसत आयु है वो कितनी है? थर्टी सिक्स वर्ष थी, ठीक है। What is the present age of the husband, आपसे पूछा गया है वर्तमान में पति की उम्र क्या होगी। चलेगा, देखिएगा ध्यान से समझना। सात वर्ष पहले है, प्रेजेंट के लिए हमें निकालनी है, तो हमें प्रेजेंट के लिए क्या करना पड़ेगा? सात वर्ष बाद में लेना पड़ेगा। अगर ये कहता सात वर्ष बाद है तो हमें प्रेजेंट के लिए घटाना पड़ेगा, समझ आ रहा है ना। जैसे कोई आपसे पाँच वर्ष बड़ा है तो वो तो पाँच वर्ष बड़ा ही रहेगा, आप ही तो रहेंगे छोटे, ठीक है ना। समझिएगा, पति पत्नी और बच्चे, मैं हस्बैंड, यहाँ पर वाइफ और यहाँ पर चाइल्ड, इनकी एज का जो एवरेज एज है वो कितनी है? बयालीस वर्ष है। तो बयालीस और कितने लोग हैं? एक, दो और तीन, तो क्या तीन से मल्टीप्लाई कर दूं मैं, ठीक है। तो यहाँ से हस्बैंड प्लस के वाइफ और प्लस के चाइल्ड, इनकी एज कितनी हो जाएगी? तो आप कहेंगे एक सौ छब्बीस हो जाएगी। ये एक सौ छब्बीस कब की आई है? ठीक है, ये एक सौ छब्बीस एज है, ये आई कब की है? तो ये आई है आपकी कब की आई है बताओ? ये आई है प्रेजेंट की, आपसे सात वर्ष पहले की पूछा गया, सॉरी ये सात वर्ष पहले की है। तो प्रेजेंट के लिए मेरे को एक बात बताओ, प्रेजेंट एज की कितनी हो जाएगी? तो आप कहेंगे प्रेजेंट एज हो जाएगी, यहाँ पर आप क्या कर दोगे, यहाँ से इक्कीस ऐड कर दोगे। इक्कीस क्यों ऐड करेंगे बताओ? इक्कीस हम लोग क्यों ऐड करेंगे? क्योंकि ये सात वर्ष पहले की है, यहाँ पर सात वर्ष पहले की हमें एज कब की चाहिए? प्रेजेंट की चाहिए, प्रेजेंट यानी कि वर्तमान की। तो अगर एक की आयु में सात का डिफरेंस है तो तीन लोग हैं, ठीक है, तो तीन की आयु में कितने का डिफरेंस रहा होगा? इक्कीस का।
तो हम कह सकते हैं क्या कि प्रेजेंट एज कितनी, हस्बैंड की प्लस के वाइफ की और प्लस के चाइल्ड की। प्रेजेंट एज कितनी हो जाएगी? तो आप कहेंगे ये हो जाएगी 147। कितनी हो जाएगी बेटा? 147। यहाँ से प्रेजेंट एज कितनी की आ गई, हस्बैंड वाइफ और चाइल्ड की। आगे बढ़ते हैं। 9 वर्ष पहले पत्नी और बच्चे की औसत उम्र कितनी थी? 90 वर्ष थी। 9 वर्ष पहले पत्नी और बच्चे की, यानी कि वाइफ प्लस चाइल्ड, और इसकी एज, दोनों की एज कितनी थी? 36। किससे मल्टीप्लाई करोगे बताओ? 2 से 3 से। अगर यहाँ पर 2 की वैल्यू दे रखी, 2 दे रखा है तो 2 से मल्टीप्लाई, यहाँ पर तीन वैल्यू, 3 दे रखे थे, 3 मेंबर, तो यहाँ से 3 से मल्टीप्लाई। अगर यहाँ पर 4 मेंबर दे रखे होते तो हम लोग यहाँ पर 4 से मल्टीप्लाई करते, यहाँ पर अगर 5 मेंबर दिए होते तो 5 से, ठीक है। तो यहाँ पर वाइफ और प्लस के चाइल्ड, इन दोनों की एज कितनी हो जाएगी? आप कहेंगे 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 72 आएगी। लेकिन ये 72 कब की है? तो आप कहेंगे ये जो 72 एज आई है ये 9 वर्ष पहले आई है। अगर 9 वर्ष पहले आई है तो प्रेजेंट एज कितनी हो जाएगी? तो प्रेजेंट एज के लिए मेरे को एक बात बताओ, वाइफ प्लस के चाइल्ड 72 में कितना ऐड करना पड़ेगा? तो आप कहेंगे 18 ऐड करना पड़ेगा। कितना ऐड करना पड़ेगा? 18। तो 18 ऐड करते ही प्रेजेंट एज कितनी आ गई वाइफ की प्लस चाइल्ड की? 90। अब ध्यान से देखना, समझने की कोशिश करना। यहाँ पर हस्बैंड वाइफ और चाइल्ड की वैल्यू 147 है और यहाँ पर वाइफ प्लस चाइल्ड की वैल्यू 90 है, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ क्या कि अगर हम लोग 147 में से 90 को हटा दे, 147 में से 90 को अगर हम लोग हटा देते हैं, ठीक है, तो हस्बैंड की एज है वो क्या 57 ही बचेगी क्या? कितनी बचेगी? 57। क्या अच्छे से आप लोग समझ पाए हो क्या, ये बताओ मेरे को। जहां कहीं भी किसी भी बच्चे को डाउट लगे आप लोग पूछ लेना। ये आपका प्रैक्टिस बैच है मैथ्स का और ये आपका पेड की तरह आप लोग इस क्लास को देखा करो, ठीक है। एक एक पॉइंट, यानी कि जहां कहीं भी आपको डाउट लगे आप लोग पूछ लेना कमेंट करके, मैं आपके सभी आंसर देने के लिए तैयार हूँ। क्वेश्चन फिनिश होते ही आप मेरे को जवाब देंगे कि आपको समझ आया नहीं आया, ठीक है। यस और नो में आपका रिप्लाई चाहिए मुझे, ठीक है, ताकि मुझे भी तो पता चले कि आपको समझ भी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। चले आगे बढ़े।
आगे बढ़े हम लोग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, देखो कभी मैंने आपको सिखाया था क्या, क्या सिखाया था कि P plus Q अपॉन में P माइनस Q और प्लस के P माइनस Q और अपॉन में P प्लस Q। अगर आप रेगुलर क्लासेस देखते हैं तो आपको याद आ गया होगा, ठीक है। इसका रिजल्ट निकालने के लिए यानी कि P प्लस Q के लिए हम क्या करते हैं, टू पी स्क्वायर प्लस के Q स्क्वायर, ठीक है, और अपॉन में क्या कर देते हैं, P स्क्वायर माइनस के Q स्क्वायर। किस किस को याद है ये, ठीक है ना, याद है, चलिए अच्छी बात है। देखिएगा, और मैंने आपको और भी सिखाया था P प्लस Q, ये सभी कंसेप्ट हम लोग पिछले क्लासेज में कर चुके हैं, ठीक है। P plus Q minus P minus Q, और अगर बीच में माइनस का साइन है, यहाँ पर तो प्लस का साइन है, यहाँ पर अगर माइनस का साइन है तो मैंने आपको ये भी सिखाया था, ठीक है, अपॉन में P माइनस Q अपॉन में क्या हो जाएगा, P प्लस Q। क्या सिखाया था, फोर पी क्यू अपॉन में पी स्क्वायर माइनस के क्यू स्क्वायर, ठीक है। बचाओ बताओ याद है कि नहीं है? तो मेरे को सभी लोग मिलकर एक बात बताओ, यहाँ से आप लोग क्या बात बताएंगे, यहाँ पर आपको a प्लस बी दे रखा है, a माइनस बी दे रखा है, ठीक है। आप लोग a प्लस बी यहाँ पर आपको दे रखा है a प्लस बी का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर। आपको यहाँ पर क्या दे रखा है, a प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस के a माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। आपको दिया गया है यहाँ से a प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस का a माइनस बी का होल स्क्वायर। बताओ यही दिया गया है क्या, ठीक है। A प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि x प्लस वाई का होल स्क्वायर कुछ भी बोल सकते हैं, माइनस a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसका जो रिजल्ट आता है वो होता है फोर ए बी। कितना होता है, फोर ए बी। कितना हो जाएगा, फोर ए बी। अभी मैंने क्वेश्चन नहीं समझाया है, मैंने आपको जो पढ़ाया है वो ही आपको रिवाइज करवाया है, ठीक है। ये इस कंसेप्ट में हम लोग काफ़ी क्वेश्चंस कर चुके हैं, इसमें भी काफ़ी क्वेश्चंस और इसमें भी। तो यहाँ से है a प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस के a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसका जो डायरेक्ट रिजल्ट है वो कितना होता है, फोर ए बी। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं क्या कि one upon eight four into a की वैल्यू है कितनी, बताओ ए की वैल्यू है कितनी, तो आप कहेंगे फोर इंटू ए की वैल्यू है एक्स और यहाँ पर वाई, बी की वैल्यू है कितनी, वाई, तो यहाँ से वाई, तो यहाँ से आपका आंसर कितना आ जाएगा, देखो चार से कितनी बार कट जाएगा, दो बार, और यहाँ पर आ जाएगा कितना आ जाएगा, एक्स अपॉन में टू वाई, एक्स अपॉन में कितना आ जाएगा, टू वाई। क्या सभी बच्चों का आंसर आया है क्या, एक्स अपॉन में टू वाई, ठीक है। देखो ध्यान से समझना, कभी भी आपको ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर दे रखा हो, ठीक है, तो इसका जो डायरेक्ट रिजल्ट होता है वो होता है फोर ए बी। इस बात को आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। लेकिन कभी अगर बीच में यहाँ पर प्लस का साइन हो तो जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर और प्लस के यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर अगर प्लस है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसका रिजल्ट होता है टू ए स्क्वायर प्लस के बी स्क्वायर। इस कंसेप्ट पे अभी मैंने क्वेश्चंस नहीं करवाए हैं, शायद करवा चुका हूँ, ठीक है ना। ये रहा ना, ये पी प्लस क्यू का होल स्क्वायर है, हाँ ये क्वेश्चंस भी मैं आपको करवा चुका हूँ। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। आप इस क्वेश्चन में फंसते ही फंसते हो, ठीक है। देखिएगा, the average of 11 number is 68। 11 number यानी कि 11 संख्याओं का जो एवरेज है वो कितना है, 68 है, ठीक है। The average of the first 4 number is 78। चार संख्याओं का एवरेज है वो 78 है, ठीक है। That of the next 4 number is 63, और नेक्स्ट चार जो संख्याएँ हैं उनका एवरेज कितना है, 63 है, ठीक है। The ninth number is 2 times the eleventh number. नौवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से दोगुनी है और दसवीं संख्या से <coughs> दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से 4 कम है, ठीक है। तो नौवीं और ग्यारहवीं संख्याओं का आपको एवरेज बताना है। चलिए सोल्व करने की कोशिश करते हैं भाई, समझिएगा। देखो यहाँ पर आपको तीन संख्याओं का एवरेज, हमें तीन संख्याओं की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि 9, 10 और 11। सबसे पहले आप अगर रेगुलर मेरी क्लासेज देख रहे हैं, ठीक है, तो सबसे पहले मेरे को एक बात बताओ, यहाँ से हम लोग ये एवरेज कंपेयर करते हैं, बताओ करते हैं कि नहीं करते हैं, ठीक है। तो यानी कि 11 संख्याओं का एवरेज तो कितना था, 68 था, लेकिन चार संख्याओं का जो एवरेज है वो कितना है? 78 है। कितना है बेटा? 78 है। मेरे को एक बात बताओ, कम है कि ज़्यादा है? आप कहेंगे यहाँ पर ज़्यादा है, ठीक है। अगर कम होता तो सपोज करो ये 68 है, यहाँ पर अगर यहाँ पर 65 होता तो कम होता, कम होता तो हम लोग माइनस करते। ध्यान से समझना, अगर यहाँ पर इस वाले एवरेज से, यानी कि <coughs> ये जो संग, <coughs> पूरी संख्याओं का जो एवरेज है, ठीक है, इनके एवरेज से अगर ये संख्या कम होती, सपोज करो यहाँ पर 65 होती, तो 65 इससे कम है कि ज़्यादा? आप कहेंगे कम है, तो कम होता तो हम लोग माइनस करते, ठीक है, देखिएगा। लेकिन यहाँ पर कितना है? ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है? 10 ज़्यादा है। अगर 10 ज़्यादा है, ठीक है, अगर 10 ज़्यादा है एक संख्या पर, तो कितनी संख्या पर ज़्यादा है? चार संख्याओं पर। कितनी संख्याओं पर ज़्यादा है? चार संख्याओं पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ बिल्कुल, नमस्ते भाई, ठीक है। अब देखिएगा फिर से, फिर से आप मेरे को ये बताओ आगे, यहाँ पर ये जो चार संख्याओं का तो हो गया खेल खत्म। यहाँ पर ये जो चार संख्याएं हैं इसमें, इसमें जो एवरेज है वो मेरे को एक बात बताना, 68 होना चाहिए था और है कितना? आप कहेंगे 63 है, तो कम है कि ज़्यादा है? तो आप कहेंगे यहाँ से ये जो एवरेज है ये कम है। कितना कम है? तो यहाँ पर ये 5 कम है। कितना कम है यहाँ पर? आप कहेंगे 5 कम है। 5 कम है और 5 कम है कितनी संख्याओं पर है? चार संख्याओं पर। तो हम लोग किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? 4 पर। यानी कि ये सभी संख्याएं 4 और 4 8 संख्याएं पूरी हो गई, ठीक है। अब बचे कितने हमारे पास? 9 संख्या, 10 संख्या और 11वीं संख्या, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन है कि नौवीं संख्या 11वीं संख्या से दोगुनी है। यहाँ पर नाइन्थ, यहाँ पर मैं टेंथ और यहाँ पर मैं इलेवेंथ मान लेता हूँ, ठीक है। चलो ये बोल रहा है कि नौवीं संख्या 11वीं संख्या से दोगुनी है। नौवीं संख्या 11वीं संख्या से दोगुनी। अगर 11वीं संख्या यहाँ पर x है तो मेरे को एक बात बताओ, जो नौवीं संख्या होगी वो क्या 2x होगी क्या? नौवीं संख्या 11वीं संख्या से दोगुनी है तो यहाँ पर 11वीं संख्या अगर x है तो नौवीं संख्या क्या 2x होगी क्या? ठीक है, 11वीं संख्या 10वीं संख्या ठीक है, और दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से चार कम है, दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से चार कम है, तो ग्यारहवीं संख्या से अगर चार कम है तो मेरे को एक बात बताओ, यहाँ पर क्या x माइनस के फोर होगा क्या? ठीक है, कितना हो जाएगा x माइनस के फोर। क्या सभी बच्चे अच्छे से समझ पाए हैं क्या? ठीक है, जहाँ कहीं भी आपको डाउट लगे भाई आप लोग पूछ लेना, कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है ना, बस आप लोग समझने की कोशिश करना। <coughs> ओके, तो यहाँ तो ये हो गया। अब मेरे को एक बात बताओ, कितनी संख्याओं का लेना है? सिर्फ और सिर्फ तीन संख्याओं का। क्यों? क्योंकि सात, यहाँ पर आठ संख्याओं का तो यहाँ पर मैं हम लोगों ने निकाल लिया प्लस माइनस, ठीक है, तीन संख्याओं का लेना है और एक संख्या का एवरेज 68 है, तो तीन संख्याओं का एवरेज कितना हो जाएगा? बस इसको आपको सोल्व करना है, इस एक स्टेप में आपका आंसर आ जाएगा। इसीलिए मैं कहता हूँ, जो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मैं मेहनत करता हूँ, उसको आप लोग समझिएगा। देखो ये कितना हो जाएगा, दस इंटू चार कितना हो जाएगा, चालीस, माइनस के पाँच इंटू चार बीस, प्लस के ये हो जाएगा टू एक्स प्लस के एक्स माइनस फोर प्लस के एक्स और बराबर में कितना है ये आठ तीन चौबीस और छत्तीस अठारह और दो बीस, ठीक है। चलो यहाँ से देखो ये कितना हो जाएगा टू एक्स और ये एक्स और ये एक्स, कितना आ जाएगा फोर एक्स हो जाएगा, फोर एक्स बराबर, ठीक है, समझ तो आ रहा है ना आपको, फोर एक्स बराबर कितना हो जाएगा, देखो यहाँ से ये माइनस का है, ये माइनस इधर जाके प्लस का हो जाएगा, यानी कि 204 और 4 208 हो जाएगा, 208 हो गए और 40 में से आप लोग 20 माइनस करोगे तो बचेगा 20, प्लस का ही बचेगा। 40 में से 20 माइनस करोगे तो प्लस का 20 बचेगा, 20 को आप लोग इसमें माइनस करोगे, ठीक है, तो यहाँ से 208 हो गए थे ना ये, तो 208 में से जब आप लोग 20 माइनस करोगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे यहाँ पर आ जाएगा वन एट एट, ठीक है, कितना आ जाएगा एक सौ अट्ठासी आ जाएगा। एक सौ अट्ठासी अगर चार की वैल्यू है तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो आप कहेंगे एक की वैल्यू आएगी यहाँ पर कितनी आ जाएगी, चार से काट देते हैं तो चार चौके सोलह और सात चौके अट्ठाईस, यानी कि x की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई 47। x की वैल्यू 47 आ गई। आपसे कौन सी पूछी है, नवीं और ग्यारहवीं संख्या, नवीं और ग्यारहवीं संख्या आप लोगों से पूछी गई है। चले नवीं और ग्यारहवीं संख्या, नवीं संख्या कौन सी है ये रही, और ग्यारहवीं संख्या कौन सी रही ये रही। तो टू एक्स टू इंटू कितना आ जाएगा, यहाँ पर है टू एक्स और प्लस के एक्स, ठीक है, अपॉन में कितना हो जाएगा टू। ये आप लोगों से पूछा गया है दो संख्याओं का एवरेज। तो यहाँ पर या तो आप लोग ऐसे कर लो टू एक्स और एक्स, एक्स कितना हो जाएगा थ्री एक्स अपॉन में टू, ठीक है। तो फोर्टी सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा सात तीन इक्कीस और चार तीन चौके बारह और दो चौदह, यानी कि एक सौ इकतालीस बटे दो और एक सौ इकतालीस बटे दो। मेरे को एक बात बताओ कितना आ जाएगा यहाँ से, क्या सेवेंटी पॉइंट फाइव आया है क्या सभी लोगों का आंसर? कितना आ जाएगा सेवेंटी पॉइंट फाइव। समझ गए? फिर से समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो ग्यारह संख्याओं का एवरेज कितना है सिक्सटी एट, मैंने ग्यारह संख्याओं का एवरेज सिक्सटी एट लिख लिया। पहली चार संख्याओं का एवरेज सेवेंटी एट है और अगली चार संख्याओं का जो एवरेज है वो सिक्सटी थ्री है, ठीक है। मैंने आपसे सबसे पहले ये पूछा है कि ये जो सभी का एवरेज है वो सिक्सटी एट है, चार संख्याओं का एवरेज है वो सेवेंटी एट है, चार संख्याओं का एवरेज है तो ये नेक्स्ट वाला है ये इससे कम है कि ज़्यादा है? तो आप कहेंगे यहाँ पर अगर ग्यारह संख्याओं का एवरेज अगर अड़सठ है, चार संख्याओं का एवरेज अगर सेवेंटी एट है तो ये सेवेंटी एट इससे सिक्सटी एट से कम है कि ज़्यादा है? तो आप कहेंगे ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है? दस। अगर एक पर दस है तो चार पर कितना हो जाएगा चालीस, ठीक है। फिर दूसरे को कंपेयर किया, दूसरे को कंपेयर किया तो यहाँ पर तिरसठ है, अड़सठ से ज़्यादा है कि कम है? तो आप कहेंगे कम है, कम है तो माइनस का साइन कितना हो जाएगा पाँच, और पाँच कम है और कितनी संख्याओं पर है चार संख्याओं का प्लस के, ठीक है। फिर ये कह रहा है कि नवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से दोगुनी है। अगर नवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से दोगुनी है तो ग्यारहवीं संख्या मैंने x मान ली तो नवीं संख्या कितनी हो जाएगी टू एक्स। और ये क्या कह रहा है, और दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से कम है, दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से कम है तो दसवीं संख्या ग्यारहवीं संख्या से अगर कम है तो मेरे को एक बताओ, तो ग्यारहवीं संख्या अगर x है तो इससे चार कम है तो ये हो जाएगा x माइनस के फोर। इन सभी को आप लोग सोल्व करोगे तो यहाँ पर हमें इस एट का तो खेल ख़त्म कर दिया, ठीक है। ये एट नंबर्स का तो हम लोगों ने आठ संख्याओं का तो खेल ख़त्म कर दिया, बचे कितने? टोटल ग्यारह संख्याएं थी तो आठ का तो हम लोगों ने रिजल्ट निकाल लिया, तो बचे कितने? तीन ही बचे, तो तीन को फिर हम लोगों ने यहाँ पर सोल्व कर लिया। क्या सभी बच्चे अच्छे से समझ पाए हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिएगा क्वेश्चन है, the distance of two cities A and B is 22 kilometre. दो नगर ए और बी के बीच की जो दूरी है वो 22 किलोमीटर है। चलिए मैं मान लेता हूं कि यहाँ से और यहाँ तक ये ए और ये है बी, और यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, 22 किलोमीटर है। कितनी है, 22 किलोमीटर है, ठीक है। A cyclist starts to go from A to B at a speed of 8 kilometre per hour, ठीक है। एक साइकिल सवार 8 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से ए से बी की ओर चलता है। कितनी स्पीड से? ए से बी की ओर, यानी कि ए बी की ओर चल रहा है इधर, और किस स्पीड से? 8 किलोमीटर प्रति घंटे से, ठीक है, 8 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा है। ओके, इसके आधे घंटे बाद, इसके आधे घंटे बाद मेरे को एक बात होता है, ये जो है वो क्या आधा घंटा ज़्यादा चला है क्या? ठीक है, ये यानी कि फर्स्ट वाला, यानी कि ये कह सकते हैं ए ही है, ठीक है, इसको ए ही मान लेते हैं। ए जो बंदा है वो आधे घंटे पहले चला है। अगर आधा घंटा पहले चला है तो यानी कि जो टाइम का डिफरेंस है वो भी हमेशा मतलब ये आधा घंटा तो ज़्यादा ही रहेगा, ठीक है ना। तो ये जो है ये क्या ये वाला बंदा क्या आधा घंटा ज़्यादा चला है क्या? बिल्कुल ठीक है, आगे चलते हैं। आफ्टर हाफ एन आवर, आधे घंटे बाद, ठीक है, आधे घंटे बाद another cyclist start to go from B to A at a speed of 10 kilometre per hour. इसके आधे घंटे बाद जो दूसरा साइकिल सवार है, ठीक है, इसको ऐसे समझो, ये कितना हो जाएगा, अगर मैं टी टाइम लेता हूं तो ये हो जाएगा टी प्लस के वन बाई टू आवर, ठीक है, ये टी प्लस के वन बाई टू आवर यानी कि आधे घंटे ज़्यादा लेगा, ठीक है। दूसरा जो साइकिल सवार है वो आधे घंटे बाद में चला और कितनी स्पीड से चला, 10 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से। तो इसका जो टाइम अगर मैं टी मानता हूँ, ठीक है, टी घंटे, ओके, तो ये इससे ज़्यादा चला है, यानी कि कितना चला है, आधे घंटे। आपसे क्या पूछा गया है, how far from A will they meet. आपसे पूछा गया वे दोनों ए से कितनी दूरी पर मिलेंगे, यह आपसे पूछा गया। देखिएगा ध्यान से समझिएगा। मेरे को एक बात बताओ, सभी लोग मिलकर बताना, ये जो टोटल डिस्टेंस है ये कितनी है, 22 किलोमीटर है, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको एक्स बंदा मान लेता हूँ और इसको मैं मान लेता हूँ वी। आपको समझाने के लिए मैंने इसको x मान लिया और इसको मैंने मान लिया है y, ठीक है, ध्यान से समझना। अब एक बात बताओ मेरे को, अगर आप लोग आठ घंटे यानी कि आधे एक घंटे में, एक घंटे में अगर आप लोग आठ किलोमीटर जा रहे हैं तो आधे घंटे में कितने किलोमीटर जाओगे? आप कहेंगे चार किलोमीटर। अगर एक घंटे में आप लोग, आपको पता है ना जो स्पीड होती है वो आठ किलोमीटर प्रति घंटे, यानी कि एक घंटे में आठ किलोमीटर डिस्टेंस कवर कर रहा है। दस किलोमीटर प्रति घंटे यानी कि एक घंटे में दस किलोमीटर की जो दूरी को तैयार वो कंप्लीट कर रहा है। पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे यानी कि एक घंटे में कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है? पंद्रह किलोमीटर, ठीक है, ऐसे समझिएगा। तो यहाँ पर अगर एक घंटे में आठ किलोमीटर की डिस्टेंस कवर कर रहा है तो आधे घंटे में आप कहेंगे आधे घंटे में, आधे घंटे में हो जाएगी चार घंटे, चार किलोमीटर की डिस्टेंस है वो कवर कर लेगा, ठीक है। एक घंटे में आठ किलोमीटर तो आधे घंटे में चार किलोमीटर, टोटल बाईस किलोमीटर डिस्टेंस है। तो अब बची कितनी? आप कहेंगे अठारह किलोमीटर बची है। अठारह किलोमीटर कहाँ से आया? बाईस में से मैंने चार माइनस कर दी, अठारह किलोमीटर, ठीक है। आपसे कह रहा है कि वे दोनों ए से कितनी दूरी पर मिलेंगे, तो चार घंटे चार किलोमीटर तो ज़्यादा चलेगा और ठीक है, चार किलोमीटर तो ये चलेगा ही चलेगा, और इसकी जो ओरिजिनल स्पीड है वो कितनी है? आठ किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, आठ किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो यहाँ से ये बारह किलोमीटर के बाद में ये दोनों एक दूसरे से मिलेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। क्या सभी बच्चों का आंसर आया है क्या? ठीक है, कितना आ जाएगा? बारह किलोमीटर आपके इस क्वेश्चन का एकदम सही जवाब आ जाएगा। देखो मुझे समझाने में टाइम इसलिए लग रहा है ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ, लेकिन अगर आप एग्जाम हॉल में करेंगे तो आपको पता है एक घंटे में आठ किलोमीटर तो डायरेक्ट ही चार किलोमीटर, चार किलोमीटर और आठ किलोमीटर जोड़ के टिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे, ठीक है। पाँच सेकंड का क्वेश्चन है। पाँच सेकंड का क्वेश्चन करने के लिए मैं आपको पाँच मिनट तक टाइम समझाने का देता हूँ। समझ में आ रहा है ना? अगर आप समझ गए तो क्वेश्चन को एग्जाम हॉल में टिक करके आगे बढ़ेंगे, और अगर आपको समझ ही नहीं आया तो आप क्वेश्चन तो क्या ही करोगे, ठीक है। <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिएगा क्वेश्चन है आप सभी लोगों के सामने, पी क्यू आर एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, समद्विबाहु त्रिभुज है, कोई दिक्कत है नहीं।
Which sides P Q equal में पी आर है। एक पी क्यू आर एक समद्विबाहु त्रिभुज है और जिसकी भुजाएँ पी क्यू और पी आर इक्वल में 45 सेंटीमीटर तथा क्यू आर आपको 72 सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है। पी एन आधार क्यू आर की माध्यिका है तो पी एन की लंबाई आपको पूछी गई है। इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता अगर आप रेगुलर क्लासेस देखते हैं तो। देखिएगा, एक ट्रायंगल है, ठीक है, ये मैंने एक ट्रायंगल बना लिया। देखिएगा, ये मैंने एक ट्रायंगल बना लिया है और मैं इसको नाम दे रहा हूँ, क्या नाम है, पी क्यू आर है। ये पी, ये क्यू और ये हो जाएगा आर, ठीक है। क्या कह रहा है, पी क्यू और पी आर इक्वल है, पी क्यू और पी आर इक्वल है और कितनी लेंथ है, 45 सेंटीमीटर। अगर ये 45 है तो ये भी कितना होगा, 45, ऐसा क्वेश्चन में कहा गया है, ठीक है। चलिए, क्यू आर 72 सेंटीमीटर है, क्यू से आर है, ये आपको 72 सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं, ओके। चलिए फिर क्या कह रहा है, पी एन आधार क्यू आर की माध्यिका है, क्यू आर की माध्यिका है। अगर क्यू आर की माध्यिका है तो मेरे को एक बताओ, तो जो माध्यिका है वो क्या मिड पॉइंट पे मिलती है क्या, ठीक है। मीडियन माध्यिका जो है वो क्या हमेशा मध्य बिंदु पर यानी कि मिड पॉइंट पर मिलती है? आप कहेंगे बिल्कुल ठीक है। अगर ये टोटल पी क्यू से आर 72 है, यहाँ से और यहाँ तक की लेंथ अगर 72 है, ठीक है, तो मेरे को एक बात बताओ, ये भी लेंथ 36 होगी और ये भी लेंथ कितनी हो जाएगी, 36 हो गई, ठीक है। और क्या आप सभी लोग जानते हैं क्या कि जो माध्यिका है वो 90 डिग्री का एंगल बनाती है, ठीक है। चलो अब सभी बच्चे एक बात बताओ मेरे को, आपसे पी एन की लंबाई पूछी गई है, पी एन की लंबाई यानी कि ये वाली लेंथ आपसे पूछी गई है, यानी कि ये वाली लेंथ। अब यहाँ पर आपको एक साइड 36, एक साइड 45, तो आप लोग यहाँ पर ये वाली साइड नहीं निकाल सकते क्या? यह हो जाएगा हाइपोटेनस या कर्ण, ये हो जाएगा बेस या आधार, तो आप परपेंडिकुलर या लंब निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हैं। कैसे निकालोगे? 45 के स्क्वायर में से आप लोग 36 का स्क्वायर माइनस करोगे, ठीक है, तो देखो 45 का स्क्वायर अब आप लोगों के लिए निकालना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, इसको ब्रेक करो पहले, इसको ब्रेक जब आप लोग करोगे ना तो ये हो जाएगा नौ, नाइन का तो मल्टीपल है, ठीक है, तो पहले तो नाइन लिख लो और फिर नाइन को किससे मल्टीप्लाई करो कि ये पैंतालीस आ जाए, तो आप कहेंगे पाँच, ठीक है। यहाँ पर ये जो थर्टी सिक्स है ये भी नाइन का मल्टीपल है, यानी कि नाइन तो है ही है, ठीक है। अगेन नाइन को किससे मल्टीप्लाई करो कि छत्तीस आ जाए, आप कहेंगे फोर से। अब नाइन तो सभी में कॉमन है, ठीक है, तो यहाँ पर भी नाइन कॉमन आएगा, ओके, तो नाइन कॉमन आएगा तो ये दोनों ऑप्शन कट जाएंगे, ठीक है। चलो एक ऑलरेडी थर्टी सिक्स है तो थर्टी सिक्स तो आएगा नहीं। अगर आप कुछ भी नहीं आता तो आप डायरेक्ट टिक करके भी आगे बढ़ सकते थे, लेकिन कंप्लीट कंसेप्ट सिखाऊंगा, समझिएगा। ये नौ इंटू पाँच है, ये नौ इंटू चार है। आप सभी लोग जानते हैं क्या कि पाँच, चार और तीन का ट्रिपलेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर चार है, तो यहाँ पर कितना आएगा तीन, और नौ से तो सभी से मल्टीप्लाई किया गया है तो नौ, तो नौ इंटू तीन कितना हो जाएगा सत्ताईस, यानी कि आपका सही जवाब कितना आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। ओके, अब कई बच्चा ये भी पूछ सकता है कि ज़रूरत हो ना मैं इस साइड से करूँ, इस साइड से भी, तो मेरे भाई इधर भी कर लो, आंसर आपका सेम ही आएगा। यानी कि मैं आपको जो कंसेप्ट सिखाता हूँ वो वही सिखाता हूँ जिसमें ना तो कुछ डाउट रहे, ठीक है, और वही जो आप लोग एग्जाम में अप्लाई कर सके, ठीक है, सभी के लिए वो कंसेप्ट लगे। तो 45 में से आप लोग 36 का स्क्वायर हटाएंगे तब भी आपके पास आंसर कितना आएगा 27। Next question, a pole stands vertically inside a triangular park ABC, ठीक है, पहले कुछ कंसेप्ट है, जैसे ये एंगल थीटा है और ये एंगल थीटा है, ठीक है, और ये इसकी हाइट में मान लेता हूँ एच है, ओके, हाइट में क्या मान लेता हूँ एच है। तो अगर ये वाली साइड और ये वाली साइड बराबर है, ठीक है, तो यहाँ से ये जो साइड होगी ये होगी एच कोट थीटा, और ये भी क्या हो जाएगी एच कोट थीटा। बस मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि हाइट हमेशा कोट में होती है, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, a pole stands vertically inside a triangular park ABC. एक त्रिकोणमितीय पार्क है, एबीसी के अंदर एक स्तंभ ऊर्ध्वाधर खड़ा है, ठीक है। If the angle of elevation of the top of the pole from each corner of the park is same, यदि पार्क के प्रत्येक कोने से स्तंभ के शीर्ष की उच्चता का जो कोण है वो एक समान है, यानी कि एंगल ऑफ एलिवेशन समान है ईच कॉर्नर से, then in the triangle ABC the foot of the pole is at the. एकदम आसान क्वेश्चन है, ठीक है, समझने की आप लोग कोशिश कीजिएगा। देखिएगा यहाँ से एक ट्रायंगल आपको दिया गया है, ठीक है भाई, चलो ये आपको एक ट्रायंगल दिया गया है और इसको नाम दिया गया ए, इसको बी और इसको सी। यहाँ पर पोल इस तरह से है, ठीक है, प्रत्येक कोने से कि इसका जो एंगल ऑफ एलिवेशन वो एकदम बराबर है, ठीक है, यानी कि पोल कहाँ पर है, यहाँ पर है। पोल कहाँ पर है, यहाँ पर है। अगर पोल यहाँ पर है तो यहाँ से भी ये डिस्टेंस बराबर होनी चाहिए, ये वाली डिस्टेंस भी बराबर होनी चाहिए और ये वाली डिस्टेंस भी बराबर होनी चाहिए, ठीक है। ध्यान रखना, जब तीन वर्टेक्स से तीन जो यहाँ पर शीर्ष कोण है, ठीक है, यानी कि ये कोण रेखा है, इससे अगर इक्वल डिस्टेंस पर है तो हम लोग उसको बोलते हैं सरकम सेंटर या फिर परिकेंद्र। क्या कहते हैं हम लोग उसको? सरकम सेंटर या फिर परिकेंद्र, ठीक है। क्या सभी बच्चे अच्छे से समझ पा रहे हैं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर लेके चलता हूं मैं आपको। सोल्व कीजिएगा, आंसर दो। देखिएगा, ऐसा कंसेप्ट मैंने आपको कल भी सिखाया था, ठीक है। पूर्ण संख्याएं हैं, if four integers A B C, if H C F A B equal में one, H C F A C equal में one, then which one of the following is correct, ठीक है। एच सी एफ अगर वन है, ठीक है, एच सी एफ हमेशा वन ही आएगा, ठीक है, इस बात का आप लोग ध्यान रखना। तो H C F A B C B, A B C का कितना आ जाएगा, वन आएगा। वन कब आएगा, कब आएगा बताओ? जब तीन संख्याएं हैं और पूर्ण संख्याएं हैं, ओके, यानी कि इनका जो एच सी एफ आएगा वो आएगा को प्राइम नंबर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये आपके मेंसुरेशन का क्वेश्चन आ गया भाई, ठीक है, सोल्व कीजिएगा। देखो क्वेश्चन है आपके सामने, the ratio of the lengths of the diagonals of a rhombus is two ratio five है। किसी समचतुर्भुज के जो विकर्णों का अनुपात है वो कितना है, दो अनुपात पाँच है, okay. Then the ratio of the area of the rhombus to the square of the shorter diagonal.
उस समचतुर्भुज के क्षेत्रफल व उसके छोटे वाले विकर्ण से बने, विकर्ण से बने यानी कि डायगोनल से बने वर्ग के क्षेत्रफल यानी कि स्क्वायर के क्षेत्रफल का अनुपात आपसे पूछा गया। तो आपको क्या पता होना चाहिए? पहले तो डायग यानी कि रोम्बस का एरिया पता होना चाहिए और एक स्क्वायर का एरिया पता होना चाहिए। चलिए सोल्व करते हैं। देखो ये है आपके पास में रोम्बस, ठीक है, रोम्बस यानी कि समचतुर्भुज। इसका एक डायगोनल ये रहा और एक डायगोनल ये रहा। ओके, चलिए इनका जो रेशियो दे रखा है ये टू और फाइव है, यानी कि ये एक डायगोनल है, इसको आप लोग टू एक्स मान लो और इसको आप लोग फाइव एक्स मान लो। ओके, ये वाला कंप्लीट डायगोनल इसको मैंने टू एक्स मान लिया और ये वाला जो डायगोनल है इसको मैंने फाइव एक्स मान लिया। ठीक है, चलिए सबसे पहले मेरे को एक बात बताओ, जो एरिया होता है वो क्या होता है इसका? तो आप कहेंगे कि जो रोम्बस होता है, समचतुर्भुज होता है, इसका एरिया होता है one by two D one into D two, ठीक है, यानी कि diagonal first into diagonal second. Okay, फिर क्या कह रहा है, उस समचतुर्भुज के क्षेत्रफल व उसके छोटे वाले विकर्ण, छोटे वाला विकर्ण कौन सा है, टू एक्स है। कौन सा विकर्ण है छोटा वाला, टू एक्स है। तो टू एक्स का इसने स्क्वायर बनाया है, ठीक है, स्क्वायर यानी कि वर्ग बनाया। चलिए, तो इसकी जो साइड है वो कितनी हो जाएगी, टू एक्स। तो आप सभी लोग जानते हैं स्क्वायर का एरिया क्या होता है, तो आप कहेंगे स्क्वायर का जो एरिया होता है, क्षेत्रफल होता है, वो होता है साइड स्क्वायर। कितना होता है, साइड स्क्वायर। अब आप इन दोनों को, इन दोनों का क्या आप लोग रेशियो निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। देखिएगा कैसे। इसका एरिया यानी कि one by two D one, D one यानी कि विकर्ण फर्स्ट डायगोनल फर्स्ट, तो डायगोनल फर्स्ट कौन सा है, टू एक्स फाइव एक्स कुछ भी ले लो, यहाँ पर two x into diagonal second यानी कि विकर्ण सेकंड कितना है, फाइव एक्स है, रेशियो। ठीक है, यहाँ पर ये जो स्क्वायर है इसका एरिया कितना होता है, साइड स्क्वायर, और साइड कितनी है, टू एक्स, तो ये हो जाएगा यहाँ से फोर एक्स स्क्वायर। ओके, चलिए ठीक है ना। अब देखिएगा यहाँ से ये एक्स स्क्वायर है, तो मेरे को एक बात होता है ये एक्स और ये एक्स, ये एक्स स्क्वायर कट जाएगा, ठीक है। चलो, और यहाँ से ये टू है, ये टू कट जाएगा, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, यहाँ पर फाइव बचा और यहाँ पर फोर बचा, तो आपका जो आंसर है यानी कि रेशियो है वो कितना आ जाएगा, क्या फाइव रेशियो फोर आएगा, ऑप्शन नंबर ए। क्या सभी बच्चे अच्छे से समझ पाए हैं क्या? ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। चलिए सोल्व कीजिएगा, आंसर दो। देखो क्वेश्चन है, ठीक है, the ratio of weight of Kamlesh and Shyam is four ratio five. Kamlesh और श्याम के जो वजन का अनुपात है वो चार अनुपात पाँच है, ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं। The weight of Kamlesh is increase by ten percent, ठीक है, total weight of Kamlesh and Shyam is increase by eighty two point five K G. Kamlesh का वजन दस प्रतिशत बढ़ गया, कुल वजन दोनों का eighty two point five percent, eighty two point five kilo बढ़ गया, ठीक है। The percentage of increment in total weight is fifteen percent, कुल वजन में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हुई। Find the percent percent change in weight of Shyam, तो श्याम का वजन कितने प्रतिशत बढ़ा। मैं आपको हमेशा सिखाता हूँ, ठीक है, हमेशा मैं आपको क्या सिखाता हूँ, जब कभी भी आपको आंसर परसेंटेज में पूछे, ठीक है, अगर कभी भी आंसर परसेंटेज में पूछे तो हम लोग रियल वैल्यू का यूज नहीं करते हैं। ये हमेशा मैं डेली करता हूँ, डेली सिखाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन फिर भी पता नहीं आप लोग क्यों नहीं समझ पा रहे हैं, ठीक है। जब कभी भी आंसर परसेंटेज में पूछे तो हम लोग रियल वैल्यू का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। अगर रियल वैल्यू का यूज नहीं करेंगे तो फिर कैसे करेंगे, है ना। चलिए देखते हैं। देखो यहाँ से कमलेश का वजन कितने परसेंट बढ़ा है, टेन परसेंट बढ़ा है। कितने परसेंट बढ़ा है बेटा, टेन परसेंट बढ़ा है, ठीक है। कमलेश, ठीक है, कमलेश का वजन टेन परसेंट बढ़ा है और हमें नहीं पता कि श्याम का वजन कितना बढ़ा है, तो हम मान लेते हैं कि एक्स परसेंट बढ़ा है। कितना बढ़ा है, एक्स परसेंट बढ़ा है, ओके। और दोनों का जो वजन है, कुल वजन है, वो कितना बढ़ा है, पंद्रह प्रतिशत बढ़ा है।
पंद्रह परसेंट बढ़ा है और यहाँ से इन दोनों का जो रेशियो दे रखा है वजन का, वो दे रखा है आपको फोर और रेशियो फाइव। ठीक है भाई, चलो किसी को कुछ भी डाउट है क्या? देखिएगा, मैं आपसे फिर से कह रहा हूँ, आप लोग आते हैं क्लास में, फिर से क्लास छोड़ देते हैं, फिर आप 10-15 मिनट फिर घूम के आते हैं, फिर क्लास में आते हैं, कोई मतलब नहीं निकलता है। ठीक है, अगर आप लोग वास्तव में ही तैयारी करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, ठीक है, तो आप लोग इस क्लास को पूरा देखा करो। अगर समझ नहीं आए तो आप लोग मेरे को बोला करो। ठीक है, आप लोग कुछ भी नहीं, बस आप किसी के सामने ये क्लास चल रही है, चलती जा रही, चलती जा रही, बा, बाद में बंद होती है ना, उसके बाद पता चलता है अरे क्लास बंद हो गई। ऐसा नहीं करना आपको, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप लोग हाँ ना समझ आया नहीं आया, कम से कम ये तो आप लोग रिप्लाई कर ही सकते हो ना। ठीक है, तो आज के बाद यानी कि जो भी क्लास में अटेंड रहेगा, आपको ये तो पता चल गया कि क्वेश्चंस का लेवल क्या है और हम लोग कितनी बातें करते हैं, ये तो आपको सभी को पता है। ठीक है, लेकिन अगर आप वास्तव में सीखने के पर्पज से आते हैं तो क्यों ना मतलब आप लोग कंप्लीट क्लास को देखा करें। ठीक है, चलिए देखिएगा, यहाँ पर कमलेश का वजन टेन परसेंट बढ़ा है, श्याम का वजन का हमें नहीं पता, और यहाँ पर दोनों का जो वजन है वो पंद्रह परसेंट बढ़ा है, और इनके जो वजन का यानी कि वेट का जो रेशियो दे रखा है वो फोर रेशियो फाइव दे रखा है। अब मेरे को एक बात बताओ, क्या यहाँ से आप लोग एलिगेशन लगा सकते हैं? ठीक है, आप लोग यहाँ से क्या एलिगेशन लगा सकते हैं क्या? आप कहेंगे बिल्कुल। तो यहाँ से जब आप एलिगेशन लगाओगे, ठीक है, तो यहाँ पर पंद्रह और पंद्रह में से दस आएगा तो पाँच, ठीक है, कितना बचा? पाँच बचा। फिर से समझाता हूँ, ये पंद्रह है, पंद्रह में से दस आएगा तो कितना बचा? पाँच। अगर पाँच की वैल्यू पाँच है तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी? आप कहेंगे एक। पाँच की वैल्यू अगर पाँच है, एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी? एक। अगर यहाँ पर दस होता तो, अगर दस होता तो पाँच की वैल्यू अगर दस है तो एक की वैल्यू कितनी आ जाती? दो। यहाँ पर अगर पंद्रह आता तो, तो पाँच की वैल्यू अगर पंद्रह है तो एक की वैल्यू कितनी आती? तीन। ठीक है, चलो अगर एक की वैल्यू चार है, एक की वैल्यू अगर एक है तो यहाँ से चार की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? आप कहेंगे चार होनी चाहिए। अगर एक की वैल्यू यहाँ पर एक है तो चार की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? चार होनी चाहिए। मेरे को एक बात बताओ, यहाँ पर ये जो एलिगेशन वाला कंसेप्ट है, ठीक है, यहाँ पर ये पंद्रह है ना, पंद्रह से एक संख्या तो छोटी आएगी जो हमारे पास ऑलरेडी है, ठीक है। पंद्रह है, अगर यहाँ पर पंद्रह है तो पंद्रह है तो यहाँ पर <clears throat> इससे एक संख्या तो छोटी आएगी, लेकिन जो दूसरी संख्या है ना वो इससे बड़ी आएगी, ध्यान रखना। तो हमें एक बात बताओ, यहाँ पर पंद्रह में चार ऐड करें या फिर कम करें? आप कहेंगे ऐड करेंगे, तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? उन्नीस परसेंट। कितनी आ जाएगी? उन्नीस परसेंट। और आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? यानी कि जो श्याम का वजन बढ़ा है वो कितने परसेंट बढ़ा है? तो आप कहेंगे उन्नीस परसेंट श्याम का वजन बढ़ा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question. What is the unit digit of the sum of first triple one whole number? प्रथम 111 पूर्ण संख्याओं के योग का इकाई का अंक क्या है? मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं इस क्वेश्चन को आप लोग सोल्व यानी कि सही आंसर नहीं बता सकते, आप लोग मिस्टेक करोगे, चाहे आप करके देख लो। मैं आपके क्वेश्चंस वही लेके आता हूं जो आपके एग्जाम में आते हैं और जो आपको एग्जाम में परेशान करते हैं, यानी कि सीलिंग मिस्टेक आप लोग करते हैं, ठीक है। और घर पे आने के बाद आपको पता चलता है कि हमारा तो क्वेश्चन सही था लेकिन आंसर गलत कर दिया, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी मैं आपके लिए लेके आता हूँ। इसका आंसर दो फटाफट, जितने भी बच्चे देख रहे हैं वो सभी इसके आंसर दो, ठीक है। सही आए गलत आए कोई मैटर नहीं करता, बस आपका आंसर आना चाहिए। इसका आंसर फोर आएगा, सिक्स आएगा, फाइव आएगा, ये जीरो आएगा। चलिए सोल्व कीजिएगा और आंसर दो। देखिएगा, समझिएगा। प्रथम 111 पूर्ण संख्याएं हैं। कौन सी संख्याएं हैं? पूर्ण है। पूर्ण संख्याओं का मतलब यह है अगर तीन पूर्ण संख्याएं हैं, ठीक है, तीन अगर पूर्ण संख्याएं हैं, तीन अगर पूर्ण संख्या है, तीन अगर होल नंबर है, ठीक है, तीन अगर होल नंबर है तो कैसे हो जाएगा? जीरो, एक और दो, ओके, ऐसे। अगर यहाँ पर पांच पूर्ण संख्याएं हैं तो पांच अगर पूर्ण संख्याएं हैं, ठीक है, तो वो संख्या कौन से कौन से हो जाएगी? जीरो, एक, दो, तीन और चार। अगर पांच पूर्ण संख्याएं हैं तो लास्ट डिजिट लास्ट जो अंक है वो फोर तक ही रह जाएगा। अगर सेवन है तो लास्ट जो संख्या आएगी वो हमारी छः आएगी, ठीक है। लेकिन पूर्ण संख्या है तो देखो यहाँ पर पाँच संख्या है, यानी कि आपको ऐसा लगेगा कि यहाँ पर जो लास्ट संख्या है वो पाँच होनी चाहिए, नहीं, अगर पूर्ण संख्या है तो जीरो भी काउंट होगी। तो जीरो यानी कि एक, दो, तीन, चार और पाँच, ठीक है। जब आप लोग पाँच और लगाओगे तो छः संख्याएं हो जाएगी, लेकिन आपको तो यहाँ पर पाँच संख्या है, ठीक है, समझ गए ना। चलिए देखिएगा आप, आपको दिया गया है 111 पूर्ण संख्याएं हैं, 111 पूर्ण संख्याएं, 111 पूर्ण संख्याओं के योग का इकाई का अंक बताना है, ठीक है। तो मेरे को एक बात बताओ, यहाँ पर 111 है तो जीरो, फिर चलिए देखिएगा किसी का आंसर नहीं आया है, अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है। देखिएगा जीरो प्लस के वन प्लस के टू प्लस के थ्री प्लस के फोर और ऐसे चलते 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 कहाँ तक आएगा। अगर 111 पूर्ण संख्याएं हैं तो 110 लास्ट संख्या आएगी। अभी मैंने आपको सिखाया था, ठीक है। अगर यहाँ पर 115 पूर्ण संख्याएं होती तो, तो यहाँ पर जो लास्ट संख्या आती वो 114 आती, ठीक है। अगर यहाँ पर दो सौ अट्ठासी पूर्ण संख्या होती तो जो लास्ट संख्या आती वो दो सौ सत्तासी संख्या आती, ठीक है। चलो, और मैंने आपको क्या इन सभी को ऐड करने का तरीका बता रखा है क्या? आप कहेंगे बिल्कुल बता रखा है। वो क्या बता रखा है? वो होता है n और n plus one by two होता है। यहाँ पर n की वैल्यू है कितनी? यहाँ पर n की वैल्यू है 110 इंटू एन प्लस वन यानी कि 110 और एक 111, और अपॉन में किससे डिवाइड कर देंगे? टू से, ठीक है। दो से कितनी बार कटेगा ये? पचपन बार। आपसे क्या पूछा गया है? इकाई का अंक पूछा गया है, यानी कि यूनिट डिजिट पूछा गया। अगर यूनिट डिजिट पूछा गया है तो मेरे को एक बात बताओ, पाँच को एक से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा? पाँच। तो आंसर क्या आ जाएगा? क्या सभी बच्चों का आंसर सी आया है क्या? ठीक है, कितना आ जाएगा आंसर? सी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन पार्टनरशिप का है। A and B invest in a business in the ratio four ratio five. A और बी ने किसी व्यापार में चार अनुपात पाँच के अनुपात में निवेश किया, ठीक है। Ten months B leaves the business after withdrawing his investment. दस महीनों के बाद बी ने अपना निवेश है वो वापस लेकर व्यापार से भागीदारी वापस ले ली, ठीक है, यानी कि व्यापार से हट गया। Okay, in the first year the business made a profit of forty nine thousand. सबसे आसान क्वेश्चन, ठीक है, सबसे आसान क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चंस मैंने करवाए हैं सबसे आसान क्वेश्चन है, ठीक है, समझिएगा। देखिएगा, एक ए और एक है यहाँ पर बी है, कोई दिक्कत है नहीं। ए और बी ने किसी व्यापार में चार अनुपात पाँच के अनुपात में निवेश किया, यानी कि इसने चार लाख, इसने पाँच लाख, इसने चार हज़ार, पाँच हज़ार, कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन रेशियो कितना होना चाहिए, चार अनुपात पाँच, ठीक है। दस महीने बाद बी ने अपना निवेश वापस ले लिया, यानी कि दस महीने तक ही बी ने काम किया। अगर दस महीने तक ही बी ने काम किया, ठीक है, तो इनका जो टाइम है वो कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे ये जो टाइम है इसको हम लोग दस से मल्टीप्लाई कर देंगे, और ए ना तो हटा है ना ही कुछ पूंजी वगैरह लगाई है, तो ये कितने महीने तक रहा होगा, बारह महीने तक, ठीक है। चलो यहाँ पर कितना आ जाएगा, फोर्टी एट प्रॉफिट का रेशियो, यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टी, ठीक है। ट्वेंटी एट को, ये फोर्टी एट को दो से डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी फोर, और ये फिफ्टी को दो से डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी फाइव। आपसे क्या पूछा गया है, बी का शेयर पूछा गया। सभी लोग मिलकर एक बात बताओ, यहाँ पर बी का शेयर आपसे पूछा गया, टोटल कितना है, आप कहेंगे फोर्टी नाइन थाउजेंड, उनचास हज़ार है। क्या उनचास हज़ार को आप लोग चौबीस रेशो पच्चीस में नहीं डिवाइड कर सकते क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। तो टोटल प्रॉफिट कितना है, उनचास हज़ार, टोटल के नीचे रेशियो का टोटल चौबीस और पच्चीस कितना हो जाएगा यहाँ पर उनचास, और किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, किसके लिए पूछा है, बी का प्रॉफिट पूछा है, बी का शेयर पूछा है, तो बी का शेयर के लिए पच्चीस से मल्टीप्लाई। अगर ये यहाँ पर ए के लिए पूछता तो टोटल प्रॉफिट कितना उनचास हज़ार, टोटल के नीचे रेशियो का टोटल यानी कि फोर्टी नाइन, और मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, चौबीस से। फोर्टी नाइन से फोर्टी नाइन कट गया, तो यहाँ से बी का आंसर कितना आ जाएगा, बी का जो प्रॉफिट है वो कितना आ जाएगा, क्या पच्चीस हज़ार आया है क्या, कितना आ जाएगा, पच्चीस हज़ार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, परसेंटेज का सबसे आसान क्वेश्चन है। Thirteen percent of a number is sixteen more than its five percent number is. किसी नंबर का तेरह परसेंट उसके पाँच परसेंट से सोलह ज़्यादा है। मेरे को एक बात बताओ, तेरह परसेंट और पाँच परसेंट का डिफरेंस ही सोलह है क्या?
तेरह परसेंट उसके पाँच परसेंट से ज़्यादा है, यानी कि तेरह परसेंट और पाँच परसेंट का ही डिफरेंस है, वो सोलह है क्या? बिल्कुल है। तो हम कह सकते हैं कि, कि सोलह की वैल्यू कितनी है, तो तेरह में से पाँच जाएगा तो आठ, और यहाँ पर आपको सौ की वैल्यू पूछी गई है, ठीक है। तो दो से कितनी बार कटेगा ये, ये आठ सोलह से कितनी बार कटेगा, दो बार, यानी कि आंसर कितना आ जाएगा टू हंड्रेड। कितना आंसर आएगा टू हंड्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आ गया है आपका प्रोबेबिलिटी का, ठीक है। चलिए, on a new year day every students of a class sends a card to every other student. नए साल के दिन एक कक्षा का प्रत्येक छात्र दूसरे छात्र को एक कार्ड भेजता है, ठीक है। The postman delivers 600 cards, डाकिया 600 कार्ड वितरित करता है, डिलीवर करता है। How many students are there in the class, कक्षा में कितने विद्यार्थी है यह आपसे पूछा गया है, ठीक है। क्या आप सभी लोगों को पता है क्या कि इसका फॉर्मूला क्या होता है? ठीक है, क्या सभी लोगों को पता है क्या कि इसका फॉर्मूला क्या होता है? तो आप सभी लोग अगर कार्ड वितरित किए गए हैं, ठीक है, तो इसका जो फॉर्मूला है वो आपको याद है कि नहीं है, एक बार कमेंट करके बताओ, ठीक है। तो ये होता है two into N C two और इक्वल में कितना हो जाएगा, कितने कार्ड है, 600 कार्ड है। अगर 600 कार्ड है तो इक्वल में 600, 500 है तो 500, 700 है तो 700, ठीक है। चलिए यहाँ पर two into N C two को हम लोग कैसे सोल्व करेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा एन और एन माइनस के वन और अपॉन में सी टू है, तो सी टू को यानी कि दो बार हम लोग टू इंटू वन, अगर ये सी थ्री होता तो सी थ्री को हम लोग कैसे मल्टीप्लाई करते हैं, three into two into one. Four होता वो हम लोग पिछले क्लास में पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ पर कार्ड वितरित के लिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सी टू ही हम लोग यूज करते हैं, ओके। और इसके इक्वल में कितना है, 600 है। किसी को कोई दिक्कत है? आप कहेंगे नहीं है कोई दिक्कत हमें। चलिए यहाँ से देखो दो से दो कट जाएगा, तो यहाँ से बचेगा एन, एन माइनस के वन और इक्वल में कितना है, 600 है। या तो आप लोग इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाओ, ठीक है, या फिर आप लोग क्या करोगे, यहाँ से आप लोग एन की वैल्यू ऐसे सोचो कि एक एन और एन में से अगर एक माइनस करे, दोनों को मल्टीप्लाई करके 600। चले बाई ऑप्शन की हम लोग हेल्प लेते हैं, तो एन की वैल्यू अगर मैं 25 रखता हूँ तो ये हो जाएगा 25 इंटू एन माइनस वन, यानी कि 25 में से एक जाएगा तो 24, और इसके इक्वल में क्या 600 आ रहा है क्या, देख लेते हैं। तो यहाँ पर पच्चीस सौ के सौ यानी कि दस और पच्चीस दूनी पचास और दस साठ, बिल्कुल आ रहा है। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? Option number A. क्या सभी बच्चे अच्छे से समझ पा रहे हैं? Next question, profit and loss का क्वेश्चन है, समझिएगा। देखो, इस shopkeeper sells an article for ten percent profit. एक दुकानदार किसी वस्तु को दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है, ठीक है। If he buys it for four percent less, यदि वह चा, उसे चार परसेंट सस्ता खरीदे, ठीक है, and sells it for eighteen three upon four percent profit, तो वह पहले से, ठीक है, खरीदे और अट्ठारह सही तीन बटे चार प्रतिशत लाभ पर बेचे, then he gets ten more rupees, तो वह पहले से दस रुपये अधिक पा लेता है, यानी कि पहले से दस रुपये ज़्यादा प्राप्त करता है। Okay, what is the original cost price? एकदम आसान क्वेश्चन है और वेरी इंपॉर्टेंट भी है, समझिएगा इस बात को। क्वेश्चंस तो खैर जितने भी करवाता हूँ मैं सभी इंपॉर्टेंट है। ओके, देखिएगा, सबसे पहले तो अठारह सही तीन बटे चार परसेंट को सोल्व करते हैं। ओके, ये अठारह सही तीन बटे चार प्रतिशत को हम लोग फ्रैक्शन में बदलते हैं, अठारह सही तीन बटे चार प्रतिशत, ठीक है। इसको सोल्व करते हैं, अठारह चौके बहत्तर और तीन यानी कि ये हो जाएगा पिचहत्तर बटे चार, पिचहत्तर बटे चार और परसेंटेज हटाएंगे सौ हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा, कोई दिक्कत है नहीं। यहाँ से पिचहत्तर पच्चीस से कितनी बार कटेगा? तीन बार, और पिचहत्तर पच्चीस से कितनी बार कटेगा? चार बार। तो यहाँ से यानी कि अठारह सही तीन बटे चार का फ्रैक्शन कितना आ जाएगा? आप कहेंगे तीन बटे सोलह आ जाएगा। कितना आ जाएगा भाई? तीन बटे सोलह आ जाएगा। कोई डाउट है? नहीं है। अब देखते हैं क्वेश्चन को। एक दुकानदार किसी वस्तु को दस प्रतिशत के लाभ पर बेचता है। एक सीपी है और एक क्या है यहाँ पर एसपी है, ठीक है। सीपी यानी कि दस प्रतिशत के प्रॉफिट पर बेचता है, यानी कि दस प्रतिशत के प्रॉफिट पर अगर बेचेगा तो वस्तु सौ रुपये की खरीदा होगा, तो बेचेगा कितने की? एक सौ दस रुपये की, ठीक है। आप किसी वस्तु को दस प्रतिशत प्रॉफिट पर बेच रहे हैं, कैसे? तो आप कहेंगे सौ रुपये की वस्तु हम लोग खरीदेंगे, अगर दस परसेंट का प्रॉफिट है तो हम लोग कितने की बेचेंगे? एक सौ दस की, ठीक है। यदि वह उसे चार परसेंट सस्ता खरीदे, अगर चार प्रतिशत कम में खरीद रहा, पहले सौ रुपये में खरीद रहा था, अब अगर चार परसेंट कम में खरीद रहा, तो मेरे को एक बात बताओ सभी लोग, ठीक है, वो क्या नाइन्टी फोर में ही चार परसेंट सस्ता, यानी कि 96 में ही खरीदेगा क्या? ठीक है, कितने में खरीदेगा? 96 में खरीदेगा। ओके, 96 में खरीदेगा और वह अठारह सही तीन बटे चार प्रतिशत के लाभ पर बेचेगा। अठारह सही तीन बटे चार प्रतिशत यानी कि तीन बटे सोलह, तो छियानवे का तीन बटे सोलह कितना हो जाएगा देखते हैं। सोलह से कितनी बार कटेगा? छः बार, और छः तीन अठारह, अठारह आप लोग इसमें ऐड कर दो। 96 में जब आप लोग 18 ऐड करोगे तो ये आ जाएगा 114। कितना आ जाएगा? 114। अब सभी बच्चे एक बात बताओ मेरे को, पहले आप लोग बेच रहे थे एक सौ दस रुपये में और अभी जो किसी वस्तु को, किसी आर्टिकल को आप लोग बेच रहे हो एक सौ चौदह रुपये में, प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है? आप कहेंगे प्रॉफिट हो रहा है। कितने का हो रहा है? चार रुपये का। लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना अधिक ले रहा है? दस रुपये। तो कह सकते हैं क्या कि दस की वैल्यू कितनी है? चार है। और आपसे क्या पूछा गया है? <coughs> वास्तविक क्रय मूल्य। तो वास्तविक जो क्रय मूल्य है वो कितना है? क्या सौ ही है क्या? तो हम लोग यहाँ पर सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये कितनी बार कटेगा? 25 टाइम्स। आंसर कितना आ जाएगा? टू फिफ्टी रुपीज। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपके इस क्वेश्चन का एकदम सही जवाब होगा। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन रेशियो का क्वेश्चन है। What must be added to each term of the ratio two ratio five so that it may equal to five ratio six. Two ratio five के अनुपात के दोनों पदों में क्या जोड़ा जाए कि परिणाम पाँच अनुपात छः के बराबर हो जाए। देखो यहाँ पर टू और यहाँ पर क्या है फाइव, इनमें हमें क्या जोड़ना चाहिए, यानी कि हम जोड़ देते हैं x और यहाँ भी जोड़ देते हैं x। ठीक है, कि परिणाम कितना हो जाए, फाइव अपॉन में सिक्स हो जाए। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आ जाएगा। छः को दो से मल्टीप्लाई करोगे बारह, सिक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करोगे सिक्स एक्स, फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी फाइव, और यहाँ से एक्स को फाइव से मल्टीप्लाई करोगे फाइव एक्स। ठीक है, चलो यहाँ पर आप लोग देखोगे ये सिक्स एक्स है और ये फाइव एक्स है, तो सिक्स एक्स में से फाइव एक्स जाएगा तो बचेगा एक्स, और यहाँ से पच्चीस, पच्चीस में से बारह जाएगा तो आएगा तेरह।
क्या हम लोग कह सकते हैं क्या कि अगर हमें इसमें तेरह ऐड कर देते हैं, क्या ऐड कर देते हैं, तेरह अगर हम लोग ऐड कर देते हैं तो ये जो रेशियो है ये कितना हो जाता है, फाइव अपॉन में सिक्स हो जाता है, फाइव रेशियो सिक्स हो जाता है। या फिर आप ऑप्शन की भी हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या ऐड करें तो पहले ऑप्शन लेते हैं टू प्लस के ट्वेल्व अपॉन में कितना हो जाएगा, फाइव प्लस के ट्वेल्व, इसके इक्वल में ये कितना हो जाएगा, बारह और दो चौदह बटे यहाँ पर बारह और पाँच सत्रह। क्या यहाँ से फाइव रेशियो सिक्स आ रहा है क्या? आप कहेंगे नहीं आ रहा, ये आंसर नहीं होगा। टू प्लस के सेकंड यानी कि तेरह लेते हैं तो दो प्लस के यहाँ पर तेरह अपॉन में फाइव प्लस के यहाँ पर तेरह, तो यहाँ पर तेरह और दो कितना हो जाएगा पंद्रह, और यहाँ पर तेरह और पाँच कितना हो जाएगा अठारह। क्या इन दोनों के बराबर क्या फाइव अपॉन में सिक्स आ रहा है? तीन से काट देते हैं पाँच बार, तीन से छः बार, हाँ बिल्कुल आ रहा है। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा, आप लोग सेक स्क्वायर थीटा को आप लोग वन प्लस के टेन स्क्वायर थीटा भी लिख सकते हो। ठीक है, सेक स्क्वायर थीटा को आप लोग क्या लिख सकते हो, वन प्लस के टेन स्क्वायर थीटा भी आप लोग लिख सकते हो। देखिएगा यह, यह है sec square theta plus tan square theta equal में आपके पास ये है, तो आपसे कोस थीटा प्लस के साइन थीटा की वैल्यू पूछी गई है। आइए समझते हैं। देखो आपको दिया गया है सेक स्क्वायर थीटा और प्लस के टेन स्क्वायर थीटा और इक्वल में कितना है, तो ये है साढ़े तीन, तो तीन दूनी छः और एक सात बटे दो है। ठीक है, कितना है, सात बटे दो है। कोई दिक्कत है? नहीं है। अभी मैंने आपको क्या सिखाया है, क्या समझाने की कोशिश की है? मैंने अभी आपको ये सिखाने की कोशिश की है कि आप लोग सेक स्क्वायर थीटा को one plus tan square theta लिख सकते हैं। तो वन प्लस के टेन स्क्वायर थीटा और प्लस के ये टेन स्क्वायर थीटा तो है ही, ठीक है, और इक्वल में कितना हो जाएगा, सेवन बाई टू हो जाएगा। कोई दिक्कत है? आप कहेंगे नहीं है। यहाँ पर tan square theta plus tan square theta ये हो जाएगा टू टेन स्क्वायर थीटा, और इक्वल में ये वन इधर आके वन माइनस के सेवन बाई टू, यानी कि सात में से दो जाएगा तो यानी कि पाँच बटे दो हो जाएगा। ठीक है, two tan square theta equal में फाइव बाई फोर है, तो यहाँ से टेन स्क्वायर थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन स्क्वायर थीटा की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी five by four. Five by four कहाँ से आया, ये दो, ये दो है, ये मल्टीप्लाई होके नीचे चला गया, तो दो को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार आ गया। अगर टेन स्क्वायर थीटा की वैल्यू पाँच बटे चार है तो टेन थीटा की जो वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, तो पाँच का रूट होता है क्या, तो ये हो जाएगा रूट में पाँच। क्या चार किसी का अंडर रूट होता है क्या, बिल्कुल होता है, तो यहाँ पर आ जाएगा दो। अब यहाँ से टेन थीटा की वैल्यू रूट पाँच बटे दो है। टेन थीटा होता है क्या, आप कहेंगे परपेंडिकुलर अपॉन में बेस होता है, लंब अपॉन में आधार होता है। ठीक है, तो यहाँ से आप लोग हाइपोटेनस या फिर कर्ण निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हैं। कैसे, यहाँ पर पाँच रूट पाँच का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, तो पाँच और चार नौ, यानी कि हाइपोटेनस या कर्ण कितना आ गया है, तीन आ गया है। आपसे क्या पूछा गया है, कोस थीटा प्लस के साइन थीटा पूछा गया। क्या पूछा गया आपसे, किसकी वैल्यू पूछी गई है, कोस थीटा प्लस के sine theta. Cos theta plus के आपसे पूछा गया है साइन थीटा। कोस थीटा क्या होता है, आधार अपॉन में कर्ण, ठीक है, यानी कि बेस अपॉन में हाइपोटेनस। तो बेस है कितना, आप कहेंगे यहाँ पर दो, और हाइपोटेनस कितना है, तीन है, ठीक है, प्लस के साइन थीटा। साइन थीटा होता है लंब बटे कर्ण, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनस। तो परपेंडिकुलर है कितना यहाँ पर रूट में पाँच, और अपॉन में हाइपोटेनस है कितना, तो यहाँ पर है तीन। तो यहाँ से आंसर कितना आ जाएगा, तीन तो एलसीएम आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ से कितना आ जाएगा, two plus root five. Answer कौन सा होगा, option number two plus root five upon में थ्री, ऑप्शन नंबर बी। क्या सभी बच्चे अच्छे से समझ पाए हैं? चलिए आज की क्लास का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्लास का, आज की क्लास का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। देखिएगा 22 क्वेश्चन नंबर, सोल्व कीजिएगा, आंसर दो। देखो ए बी और C can do a job working alone in 50, 75 and 20 days respectively. A B C अकेले काम करते हुए किसी काम को क्रमशः 50 दिन, 75 दिन और 20 दिन में पूरा कर लेता है। ए ए बी और एक है सी है, ठीक है। ए किसी काम को 50 दिन में, चलिए 50 दिन में, बी किसी काम को 75 डेज में, ठीक है, और सी उसी काम को 20 डेज में। ओके, सबसे पहले हमारा जो काम होता है टाइम एंड वर्क के लिए वो होता है एलसीएम। 50, 75 और 20, इसका जो एलसीएम आएगा वो कितना आ जाएगा? आप कहेंगे 300 आ जाएगा। कितना आ जाएगा? 300 एलसीएम आ जाएगा, ठीक है। एलसीएम कितना आएगा? 300। तो मेरे को एक बात बताओ, 300 यूनिट, 300 आपको टोटल वर्क है ये, ठीक है, 300 टोटल वर्क है, 300 यूनिट काम करना है आपको, ठीक है, 300 यूनिट आपको काम करना है 50 दिन में। तो एक दिन में कितनी यूनिट काम करेंगे? आप कहेंगे 300 में 50 का भाग दे दो 6, ठीक है, 300 में 75 का भाग दे दो 4, और 300 में 20 का भाग दे दो 15। तो यहाँ से एक दिन की इफिशियंसी कितनी आ जाएगी तीनों की? 6 4 10 और 15 25। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। They all work together for 4 days, वे सभी 4 दिन तक एक साथ काम करते हैं। देन सी क्विट, सी काम छोड़ देता है, बचे हुए काम को ए और बी कितने दिनों में पूरा करेंगे? देखिएगा यहाँ पर ए बी और सी शुरुआत में 4 दिन तक कार्य करते हैं। अगर 4 दिन तक कार्य करते हैं तो मेरे को एक बता दो, 25 एक दिन में, तो चार का 4 दिन में कितने हो जाएंगे? 100। तो यहाँ से हम लोग 100 माइनस कर दे, तो अब जो टोटल काम करना बाकी है वो कितना है? 200 काम बाकी है। अब ये 200 काम को है वो सी तो छोड़ के चला गया, तो अब काम कौन करेगा? तो आप कहेंगे ए और बी करेगा। ए की इफिशियंसी कितनी है? ए की इफिशियंसी 4 है और बी की इफिशियंसी, ए की इफिशियंसी 6 है, बी की इफिशियंसी 4 है, तो टोटल कितना हो जाएगा? 10। तो कह सकते हैं क्या कि ए और बी उस काम को कितने दिन में कर देंगे? 10 दिन में। ठीक है भाई, कितने दिन में कर देंगे? 10 दिन में। तो आपका सही जवाब कितना आ जाएगा? ए और बी की इफिशियंसी कितनी आ जाएगी? 10। तो 200 में 10 का भाग देंगे तो कितने आ जाएगी? 20 दिन। चलिए ये थे हमारे आज की क्लास। कोई भी बच्चा अगर नया है, ठीक है, तो आप class24 को एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड कर ले। क्यों? क्योंकि इसकी एज it is ये विथ सॉल्यूशन पीडीएफ है, ये class24 के एप्लीकेशन पर मिलती है। ओके।
और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। फिक्स आपके लिए ये पाँच बजे से साढ़े छः बजे तक ये क्लास चलती है और बिना किसी ऑफ के ये क्लास चलती है। किसी भी फेस्टिवल को आपकी छुट्टी नहीं रहती इस क्लास की, ना ही संडे मंडे किसी की छुट्टी नहीं रहती। तो चलिए, उम्मीद करता हूँ मैं आप सभी लोगों को अच्छे से समझा पाया होगा। अब मिलता हूँ मैं आपसे कल कितने बजे? फिक्स पाँच बजे। आप लोग नोटबुक और पेन साथ में रखना। मिलते हैं कल कि तब तक के लिए thank you, bye bye, take care. ठीक है, चलिए।